हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 39 करेंगे, जो कि class8 की है और सब्जेक्ट है गणित। ये वर्कशीट 17 दिसंबर 2021 की है। है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट, बीजीय व्यंजक का जोड़ एवं घटा। आज हम बीजीय व्यंजक की जमा और घटा के बारे में जानेंगे। तो देखो क्या कहा गया, दी गई तालिका को देखें और सोचें। 123, देखो 4 आम 8 पेंसिल और 4 आम, 7 आम 7 पेंसिल और 7 पेंसिल, तो कितने हो गए 7 आम, और जब चार, 7 और 4 आम को जोड़ा तो कितना आंसर हो गया 11। इसी तरह 8 पेंसिल और 7 पेंसिल को जोड़ा तो 15 पेंसिल, लेकिन 7 आम 4 आम और 7 पेंसिल को क्या हम जोड़ पाएंगे? नहीं। इसी तरह देखो एक सौ बत्तीस, तेईस और 135 को जब जोड़ा तो 258। हम इन सबको जोड़ पा रहे हैं, लेकिन जो आम और पेंसिल है ये दोनों क्या है, एक दूसरे से अलग है। जब मात्रक क्या हो अलग हो तब हम उन्हें जोड़ नहीं पाते हैं। तो देखो क्या लिखा है, हाँ हम इसे नहीं जोड़ सकते क्योंकि यह एक जैसे नहीं है। अब आगे देखते हैं क्या कहते हैं बेटा। देखिए हम ऊपर तालिका में देखा कि हम अलग-अलग चीज़ों को नहीं जोड़ सकते, उसी प्रकार बीजीय व्यंजक में भी असमान पदों को नहीं जोड़ा जा सकता। तो हम बीजीय व्यंजक में भी जो असमान पद हैं उन्हें नहीं जोड़ सकते हैं और समान पदों को जोड़ और घटा सकते हैं। जो समान पद है उन्हें हम जोड़ और घटा सकते हैं। उदाहरण फोर एक्स वाई तथा सेवन एक्स वाई दोनों समान पद है। हमने क्या कहा था, जिनके चर समान होते हैं वो पद क्या होते हैं, समान होते हैं। जैसे कि एक्स सेवन एक्स और थ्री एक्स, ये क्या हो जाएंगे, समान पद हो जाएंगे। इन्हें हम जोड़ भी सकते हैं और इन्हें हम घटा भी सकते हैं, इसीलिए इनको जोड़ भी जा, जोड़ा भी जा सकता है और घटाया भी जा सकता है। जब हम जोड़ते हैं four x Y, four x Y plus seven x Y, तो देखो ये दोनों यहाँ पे जो पद है क्या है, दोनों समान है, दोनों में ही एक्स वाई लिखा है। तो हम सीधा जिस तरह से जोड़ते हैं 4 और 7 को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, ग्यारह एक्स वाई हमारा आंसर हो जाएगा। और इसी तरह से अगर घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री एक्स वाई। तो देखो सिंपल वही होता है, बट इनके पद क्या होने चाहिए, हमेशा समान होने चाहिए। परंतु फोर एक्स की square y and seven x Y, देखो अब यहाँ पे क्या हुआ, पद दोनों है वो चेंज हो गए, फोर एक्स की स्क्वायर और क्या दिया गया सेवन एक्स वाई को अगर हमें जोड़ने के लिए कहा जाए तो हम इसे नहीं जोड़ पाएंगे, हम नहीं जोड़ सकते क्योंकि दोनों पद क्या है असमान, यहाँ पे एक्स की स्क्वायर है और यहाँ पे एक्स है। अर्थात फोर एक्स की square plus seven x Y का जो आंसर होगा वो कितना हो जाएगा, फोर एक्स की square y plus seven x Y, मतलब इनके बीच में प्लस लग जाएगा, ये आपस में प्लस नहीं होंगे। ठीक है, तो इन दोनों पदों के जोड़ने की संभावना नहीं है। अब देखो उदाहरण के तौर पर हम समझते हैं कि जैसे three A B plus eleven A B कितना हो जाएगा, फोर्टीन ए बी, दोनों पदों को जोड़ा जा सकता है और हम ये क्या कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं। उसके बाद three S D minus five S D, answer क्या आ जाएगा, three S D minus five S D. तो देखो फाइव क्या है, नीचे है, तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे माइनस का हो जाएगा क्योंकि 3 में से 5 हम नहीं घटा सकते, तो माइनस का हमारा क्या आ जाएगा टू एस डी, क्योंकि कर सकते हैं क्योंकि ये क्या है, दोनों समान पद है। नेक्स्ट देखो क्या दिया गया, seven F G plus eight F G, दोनों को जोड़ सकते हैं क्योंकि ये दोनों पद क्या है, समान है। ध्यान से देखना बेटा। अब नेक्स्ट देखते हैं, four A S six F G, देखो क्या कहा गया, four A S, six F G और सेवन ए एस, इसको जोड़ना है। तो देखो बेटा अब जो ए एस वाले पद है हम उनको इकट्ठा लिख लेंगे, ए एस पदों को हम जोड़ लेंगे, ये जुड़ जाएंगे तो फोर ए एस आ जाएगा, जबकि सेवन जी एफ जी जो है वो नहीं जुड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये पद समान नहीं है। तो क्या हो जाएगा इसका answer, eleven A S seven F G. जब बेटा क्वेश्चन करेंगे ना तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा ये सब ना। अब हम करते हैं क्वेश्चन किस तरह से किया जाता है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है, बेसिक है, इसे अच्छे से समझ लीजिएगा। देखो सेवन एक्स की square plus six x plus seven, अब हमें इसके अंदर ये नंबर जोड़ना है। तो एक बात आप ध्यान रखेंगे, एक्स की स्क्वायर अगर दी गई है तो उसके नीचे एक्स की स्क्वायर ही लगाएंगे, उसके नीचे एक्स नहीं लगाएंगे आप। जो नंबर जैसे दिया जाता है हम उसके न, उसके नीचे हम वैसा ही नंबर लगाते हैं। अगर एक्स दिया है तो नीचे सिर्फ एक्स लगेगा, अगर एक्स की स्क्वायर है तो एक्स की स्क्वायर का नंबर ही हम नीचे लगाएंगे, हम कोई आगे पीछे का नंबर हम यहाँ पर नहीं लगा सकते हैं। तो देखो हमारा फर्स्ट नंबर ये हो गया। और सेकेंड नंबर देखो एट एक्स, तो हम जहाँ पे हमने एक्स लिखा है उसके आगे हम प्लस करके एक, क्योंकि देखो जिसके आगे कोई मार्क नहीं होता वो प्लस हो जाता है, हमने लिख दिया यहाँ पे एट एक्स, ठीक है। उसके बाद देखो सेवन वाई, यहाँ पे कहीं हमारी ऊपर वाले नंबर में वाई नंबर का कोई भी नंबर नहीं है तो हम यहाँ पर डाल देंगे इसको आगे सेवन वाई, ठीक है। उसके बाद देखो क्या है फोर, तो नंबर यहाँ पे है फोर, हम यहाँ डाल देंगे। देखो ध्यान से देखो सेवन एक्स की square six x plus eight x के नीचे एक्स डाला, नंबर के नीचे नंबर और सेवन वाई हमने अलग डाल दिया। अब हम इनको ऐड कर देंगे, तो ऐड करते देखो पहले हमने ये नंबर लिया, सबका अपना अपना ऐड होगा, कोई कैरी फॉरवर्ड यहाँ पर नहीं होता है, ठीक है। तो पहले हम इसको ऐड करेंगे, फिर यहाँ पे ऐड, फिर यहाँ पे ऐड, चाहे किसी भी डायरेक्शन में करो क्योंकि कैरी तो जाना ही नहीं है आगे। तो देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सात वाई का सात वाई आया, यहाँ पे क्या आया सात वाई का सात वाई आया। अब सात और चार को हम जोड़ेंगे कितना आएगा ग्यारह, तो ग्यारह का ग्यारह हम लिखेंगे, कोई आगे मैं भी बता रही हूँ हासिल हम आगे नहीं भेजते हैं। उसके बाद फिर हमने प्लस का निशान लगाया, उसके बाद छः और आठ एक्स को जोड़ा चौदह एक्स और सात एक्स की स्क्वायर हमने ऐसे कैसे लिख दिया। अब देखो क्या लिखा है, हम उन सभी व्यंजक को अलग अलग पंक्तियों में लिखेंगे जिसे जोड़ा जाता है। जोड़ते समय समान पद के नीचे दूसरा व्यंजक का भी समान ही पद लिखेंगे। अभी जो बताया कि x के नीचे x, y के नीचे y, x की स्क्वायर के नीचे x की स्क्वायर, जो भी नंबर हमने ऊपर लिखा है हम उसी की चर वाले नंबर को नीचे लिखेंगे, समान पद को। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फोर एक्स की स्क्वायर सेवन एक्स की square seven z x plus five में हमें क्या करना है, पहले तो घटाना है। तो घटाने का एक रूल ध्यान रखो, पहले फर्स्ट हमने क्या किया, नंबर लिया और दूसरे पद को जो दूसरा ये नंबर होगा उसको अरेंज करेंगे कहाँ कहाँ लगाना है, ठीक है, इतना समझ में आया। उसके बाद इस बात का ध्यान रखेंगे बेटा, क्या करेंगे कि जब हम घटाते हैं, जब हम घटाते हैं तो हम नीचे वाले जितने भी पद होते हैं ना उनके मार्क्स को चेंज कर देते हैं। जो प्लस में दिया है उसे माइनस में कर देंगे, जो भी प्लस में दिया, जैसे कि देखो सारे पद क्या है आठ, जिसके आगे कोई मार्क नहीं है वो प्लस का है, तो जब हम सॉल्व करेंगे तो minus eight x y, minus six x y, minus seven z y और प्लस फाइव वाई की स्क्वायर और माइनस नाइन, इस तरह से हम सारे जो मार्क्स हैं ना उनको क्या कर देंगे, जितने भी प्लस माइनस दिए उनको उल्टा कर देते हैं। इस बात का ध्यान रखिए, अगर प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस। अब हम इसे सॉल्व करते हैं। देखो देखिए हमने फर्स्ट यहाँ पे लगा दिया, अब देखते हैं एट एक्स की स्क्वायर के नीचे एट एक्स की स्क्वायर लगा दिया, सेवन एक्स वाई, ये तो उसी तरह से दिए भी गए हैं नंबर, तो हमने सारे के सारे उस तरह से लिख दिए। अब हम क्या करना, पदों को व्यवस्थित कर लिया, फर्स्ट काम हमने ये किया। अब सेकंड काम हमें क्या करना है, मार्क्स चेंज करने हैं, इनके जो प्लस माइनस है, यहाँ पे प्लस था तो हमने माइनस कर दिया, यहाँ पे भी प्लस है हमने माइनस कर दिया, यहाँ पे भी प्लस था हमने माइनस कर दिया, यहाँ पे भी प्लस था हमने माइनस कर दिया, और यहाँ माइनस है तो हम क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। देखो इतना समझ में आया, ये सिर्फ हम घटाव में करते हैं, ये कब करते हैं, घटाव में, जोड़ में हम ऐसा नहीं करते हैं। अब देखो इसे सोल्व करते हैं, देखो एक एक पद ले लो क्योंकि कैरी तो कहीं से जाना नहीं है। तो देखो आठ, आठ एक्स वाई और पाँच में से आठ में से पाँच गया, माइनस का है ना, ये देखो यहाँ पे, लेकिन नीचे जाने के बाद क्या हो गया, प्लस का हो गया। तो अब हम मानेंगे किसको, जो हमने चेंज किया है ना, प्लस माइनस में जो हमने चेंज किया फाइनली हम उसको मानेंगे। तो अब ये कितना हो जाएगा, तेरह, और वाई की स्क्वायर यहाँ पद लग जाएगा। अब ये देखो पाँच, पाँच प्लस का था और नौ माइनस का हो गया, तो क्या आंसर आ जाएगा, पाँच प्लस का है और नौ माइनस का, तो आंसर क्या हो जाएगा, माइनस फोर। आंसर क्या हो जाएगा हमारा, माइनस फोर। ठीक है, आगे देखिए, उसके बाद देखिए हम लेते हैं सेवन जेड एक्स, है ना, जेड वाई, एक सेकंड बेटा, देखो यहाँ पे दिया है जेड एक्स, है ना, ये देखो यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ हो गया बेटा क्वेश्चन में, यहाँ लिखा है जेड एक्स और यहाँ पे क्वेश्चन में लिखा है जेड वाई। देखो ध्यान से देखो बेटा एक सेकेंड, यहाँ लिखा है Z Z X seven Z X लिखा है और यहाँ पे लिखा है सेवन जेड वाई, तो ये एक दूसरे के नीचे आएंगे ही नहीं, यहाँ पे यहाँ पे गड़बड़ होगी, या तो हम इसे एक्स कर लेते हैं, देखो आंसर में एक्स लिखा है ना, तो हम इसे एक्स करते हैं, तब ये क्वेश्चन सोल्व हो पाएगा। ठीक है, उसके बाद देखो हो जाती है कई बार मिस्टेक्स ना, फिर सेवन एक्स वाई और सिक्स एक्स वाई, ये माइनस का है तो ये भी माइनस का है और ये भी माइनस का है, तो कितना हो गया माइनस थर्टीन एक्स वाई। इसी तरह से देखो ये प्लस का है और ये माइनस का है तो माइनस फोर एक्स की स्क्वायर। अभी क्वेश्चन करते हैं तब हम बहुत अच्छे से इसको समझेंगे। तो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है बेटा, देखिए फाइव एक्स की square six x y plus seven y z plus eight, ये फर्स्ट नंबर हो गया। दूसरा एट एक्स की square minus nine x plus seven y z minus nine को जोड़ना है। ठीक है, कुछ नंबर जोड़ने के लिए कुछ घटाने के लिए, तो जोड़ने में हम नंबर जो प्लस माइनस है वो चेंज नहीं करते, सिर्फ घटाने में हम चेंज करते हैं। तो आइए करते हैं फर्स्ट आंसर। तो देखिए करते हैं सॉल्व। फाइव एक्स की स्क्वायर ये प्लस का है, six x y plus seven y z plus eight. ठीक है, इसे हमें क्या करना है, प्लस करना है, इसलिए मैंने यहाँ पे बड़ा बड़ा लिख दिया कि इसको प्लस करना है। अब नंबर दूसरा क्या था, एट एक्स की square nine x y seven y z plus nine. ठीक है, ये दूसरा नंबर था, तो इसे अरेंज करते हैं। अब सीधा जोड़ो, देखो पहले हम ये लेते हैं नंबर आठ प्लस के हैं और नाइन माइनस के हैं, तो कितना हो जाएगा माइनस वन। ठीक है, अब ये सेकंड नंबर लेते हैं, देखो क्या हो जाएगा सेवन वाई जेड और सेवन वाई जेड दोनों ही प्लस के हैं, कितना हो जाएगा फोर्टीन वाई जेड। अब ये नंबर लेते हैं, देखो सिक्स क्या है प्लस का है और नाइन क्या है माइनस का है, तो कितना हो जाएगा minus three x y, minus three x y. Next देखो क्या फाइव एक्स की स्क्वायर और एट एक्स की स्क्वायर दोनों ही क्या है प्लस के नंबर है, तो हम लिख देंगे थर्टीन एक्स वाई की स्क्वायर, एक्स की स्क्वायर थर्टीन एक्स की स्क्वायर। ये हो जाएगा फर्स्ट क्वेश्चन। अब हम देखते हैं सेकंड क्वेश्चन।
देखिए सेकंड क्वेश्चन में क्या है बेटा, माइनस वाई के square seven X C eight F G nine. अब देखो बेटा एक बार हम पहले यहाँ पे रफ देखते हैं इसको, हमने जो ये है अच्छे से इसको करेंगे, पहले हम एक बार देख लेते हैं अरेंज कैसे करना है, क्योंकि वो भी आपको समझ में आना चाहिए। अब देखो नंबर देखते हैं हम पहले फोर एफ जी, तो हम इसके नीचे प्लस लगा के फोर एफ जी हम इसके नीचे लिखेंगे, हम यहाँ से लिखना शुरू नहीं करेंगे, जिसके नीचे जैसा समान पद हो हम वही लिखते हैं। उसके बाद है minus six A C, minus six, अब हम यहाँ पे लिखेंगे माइनस सिक्स, क्योंकि इसके आगे कोई पद नहीं, प्लस नहीं था तो हम पता है हमें जब कोई नंबर के आगे कुछ नंबर नहीं दिया जाता तो वो प्लस होता है, कोई मार्क नहीं दिया गया तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे सिक्स एक्स सी, ठीक है। अब हम एट, ये हमारा एट है तो एट हम यहाँ पे लिख देंगे माइनस एट, ठीक है। अब घटाना है तो घटाने के लिए हम नंबर चेंज करते हैं। देखो नंबर किस तरह घटाएंगे हम, यहाँ पे देखो कुछ नंबर नहीं है तो इसको छोड़ दो, कुछ भी नहीं है। अब ये देखो ये क्या है, माइनस सिक्स है तो हम इसको कर देंगे प्लस, प्लस हम कर देंगे सिक्स हो जाएगा। अब ये क्या है, फोर एफ जी प्लस का था, इसको माइनस कर देंगे, और इसी तरह ये एट क्या था, प्लस का था, माइनस का था, इसको हम प्लस कर देंगे। अब हम इनको जोड़ लेंगे, जैसे कि यहाँ पे कितना हो जाएगा, सेवनटीन हो जाएगा, यहाँ पे एट फोर है तो ये क्या हो जाएगा, प्लस का फोर एफ जी आ जाएगा, और यहाँ पे ये दोनों प्लस के हो जाएंगे तो कितना हो जाएगा, थर्टीन एक्स सी हो जाएगा, और माइनस का फाइव की स्क्वायर आ जाएगा। तो अब इस पहले आपको समझना कि पद को अरेंज कैसे करना है और उसकी जो मार्क है प्लस माइनस का उसको कैसे कन्वर्ट करना है, वो आपको समझ आ गया। अब हम इसे करते हैं सोल्व। तो देखो कैसे करना है बेटा, माइनस फाइव वाई की square seven X C eight F G और नाइन, ठीक है, ये आया। उसके बाद में अब देखो हमें अरेंज करना है तो हमने पहले फोर एफ जी यहाँ लिख दिया, ठीक है, और यहाँ पे क्या था, जोड़ना था बेटा, सॉरी घटाना नहीं था, वहाँ पे देखो प्लस लगाया है ना, तो वहाँ पे क्या था, जोड़ना था, वो मैंने घटा दिया था, उसके लिए सॉरी। आंसर एक्चुअली ये है कि यहाँ पे हमें घटाना नहीं है, जोड़ना है, वो मैंने समझाया था कि किस तरह घटाया जाता है। तो जोड़ने में देखो, अब देखो यहाँ पे एट, अब क्या करना है, हमें इसे जोड़ना है, तो जोड़ेंगे, देखो पहले ये ले लेंगे, नौ प्लस का है, एट माइनस का है, हमारा आंसर क्या आ जाएगा, वन। इसी तरह सेकंड देखते हैं क्या है, eight F G four F G, तो घट जाएगा, कितना हो जाएगा, आठ और चार बारह एफ जी। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं सिक्स सिक्स एक्स सी, तो ये कितना हो जाएगा, थर्टीन एक्स सी, जो दोनों को जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, थर्टीन एक्स सी। उसके बाद ये देखो क्या आ जाएगा, माइनस फाइव वाई की स्क्वायर कितना हो जाएगा, यहाँ पे कितना हो जाएगा बेटा, फाइव वाई की स्क्वायर। एक सेकेंड बेटा, तो देखो यहाँ पे बेटा जोड़ो लिखा था, वो मैंने आपको घटाना बता दिया था, यहाँ पे जोड़ो लिखा है, तो जो आपको करवाया गया है वो सही है। तो देखो एक बार फिर, तो आइए एक बार फिर देखते हैं बेटा, सेवन वाई फाइव वाई की square seven X eight F G nine, इनको जोड़ा तो आंसर क्या आया, माइनस फाइव वाई की स्क्वायर, इन दोनों को जोड़ा थर्टीन एक्स सी, इन दोनों को जोड़ा ट्वेल्व एफ जी, और यहाँ पे जोड़ा तो प्लस का वन आ जाएगा। ये प्लस माइनस यहाँ पे ध्यान देना ज़रूरी है। अब हम करते हैं नेक्स्ट, देखो आगे क्या कहा गया है बेटा, इसे समझते हैं, देखो ध्यान से समझना ज़रूरी है हर क्वेश्चन को ना। देखो फोर वाई की स्क्वायर, फोर वाई की square plus four X C, three F G और सेवन है। तो इसे हमें क्या करना है, अरेंज करना है। तो हमने देखो नाइन वाई प्लस का था, नाइन वाई, अभी यहाँ पे क्या है देखो घटाना है, यहाँ पे क्या है क्वेश्चन में क्या है घटाना है, इस बात का ध्यान रखेंगे आप। तो देखो अब नाइन एक्स के नीचे नाइन एक्स लगा दिया, एक्स सी के नीचे एक्स सी लगा दिया, एफ जी के नीचे एफ जी का नंबर और नंबर के नीचे नंबर। अब हम पहले यहाँ पे क्या करेंगे, हम पहले यहाँ पे करेंगे बेटा इनके मार्क्स चेंज कर देंगे। जैसे कि इसको माइनस कर दिया, इसको भी माइनस कर दिया, इसको माइनस कर दिया और ये माइनस, क्योंकि सारे ही प्लस के थे तो हमने माइनस कर दिया। अब देखो अब ये सात भी माइनस का और ये नौ भी माइनस का, आंसर कितना हो गया माइनस सिक्सटीन। ये देखो तीन प्लस का है और सात माइनस का, तो आंसर क्या आ जाएगा फोर एफ जी। आंसर क्या आ जाएगा फोर माइनस के फोर एफ जी। उसके बाद देखो नाइन माइनस का है, फोर प्लस का है, नाइन माइनस का हुआ फोर प्लस का हुआ तो minus X C minus five F C, ठीक है। इसके बाद देखो नाइन फिर माइनस का हुआ, फोर भी माइनस का हुआ, दोनों माइनस के हुआ तो इनको ऐड कर देंगे थर्टीन वाई की स्क्वायर। थोड़ा ध्यान से बेटा आप यहाँ पर करेंगे। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब हम देखते हैं next question, four A B C three X Y Z nine F G H. तो एफ जी एच के नीचे एफ जी एच और एक्स वाई जेड के नीचे एक्स वाई जेड और ए बी सी के नीचे ए बी सी, और यहाँ पे हमें माइनस करना है, घटाना है बेटा ये भी। तो देखो अब ये दोनों प्लस के हो गए तो ये कितना हो गया टेन एफ जी, ये भी प्लस का और ये भी। पहले हम क्या करेंगे माइनस, ये मार्क चेंज करेंगे, इसको प्लस का था तो हमने माइनस में कर दिया, ये भी प्लस का था माइनस में कर दिया, और ये माइनस का था इसलिए हमने इसको प्लस में कर दिया, ठीक है। देखो nine F G plus F G कितना हो गया ten F G, three X Y Z में से एक एक्स वाई जेड घटा दो, देखो ये भी माइनस का और ये भी माइनस का, तो दोनों क्या हो जाएंगे ऐड हो जाएंगे, फोर एक्स वाई जेड हो जाएगा, ठीक है। अब ये देखो ये क्या है फोर ए बी है, फोर ए बी सी है, है ना, प्लस का है और ये क्या हो गया माइनस का हो गया यहाँ पे, तो इसमें से एक घट जाएगा, प्लस का आ जाएगा थ्री ए बी सी, ठीक है। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। तो देखो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में क्या कहा गया है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में इनको प्लस करना है। तो देखो एक्स की square three X Y Z seven Z eight X Z, तो हम अरेंज करते हैं, इनको अरेंज करना सीख लो बस अपना। एक्स जेड के नीचे एक्स जेड, वाई जेड के नीचे Y Z, X Y Z के नीचे एक्स वाई जेड और एक्स की स्क्वायर के नीचे एक्स की स्क्वायर। अब कर दो, फर्स्ट ये ले लो, देखो ये ले लिया, नाइन एक्स स्क्वायर माइनस है और एट एक्स एक्स जेड क्या है प्लस है, तो क्या आ जाएगा हमारे पास में माइनस एक्स जेड। सेकंड देखो क्या हो जाएगा seven Y Z, seven Y Z दोनों ही प्लस के हैं तो fourteen Y Z, minus nine X Y Z और प्लस थ्री एक्स वाई जेड, तो कितना हो जाएगा सिक्स एक्स वाई जेड, कितना हो जाएगा सिक्स माइनस के सिक्स एक्स वाई जेड। अब ये देखो ये दोनों फिर प्लस के, ये भी प्लस का है, ये भी प्लस का, तो क्या हो जाएगा नाइन एक्स की स्क्वायर, ठीक है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो क्या कहा गया नेक्स्ट क्वेश्चन में, इसमें क्या है घटाना है, इसके अंदर क्या करना है घटाना है, तो four A B C minus three A B plus nine B C. Second को हम उसी तरह अरेंज करेंगे, बी सी के नीचे बी सी, ए बी के नीचे ए बी और ए बी सी के नीचे ए बी सी। अब इनके मार्क चेंज कर दो, ये माइनस का है तो हमने यहाँ प्लस का कर दिया, ये प्लस का है तो हमने माइनस का कर दिया, और ये प्लस का है तो ये हमने माइनस का कर दिया। देखो ज़रा एक बार कलर चेंज करके बताती हूँ, इसको हमने प्लस में कर दिया, इसको माइनस में कर दिया और इसको भी हमने क्या कर दिया माइनस में कर दिया। अब नाइन बी सी से एक बी सी निकलेगा तो कितना होगा, eight A B C, eight B C हो जाएगा। इसी तरह थ्री माइनस के है और एक और माइनस का होगा तो कितना होगा, फोर ए बी। इसी तरह अब आगे देखो फोर ए बी सी में एक और ए बी सी ऐड हो जाएगा तो फाइव ए बी सी। तो बेटा आज की जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है, थोड़ा ध्यान से करेंगे, वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.